नमस्ते, welcome to SANGITA FASHION। आज जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ ये बहुत खूबसूरत ब्लाउज़ डिज़ाइन है। इसकी चेस्ट थर्टी फोर है, हाइट साढ़े तेरह इंच की है, आर्म होल सिक्स इंच का है और ये, ये शोल्डर भी सिक्स इंच का है। अब यहाँ से हम ब्लाउज़ की कटिंग करेंगे, जो गला है वो हम कट कर लेंगे। अब गला मैंने तीन इंच की शोल्डर पट्टी के साथ रखा हुआ है और नीचे की जो गला पट्टी है वो साढ़े तीन की है, ढाई इंच का ये स्क्वायर बनाया और इसके अंदर हम आज का गले का आकार बनाएंगे। तो गले का आकार बनाने के लिए उन्हें इस तरह से गोल सर्कल का आकार लिया हुआ है। इसी के अंदर आज हम बहुत खूबसूरत ब्लाउज़ डिज़ाइन बनाएंगे। अब हम इस ब्लाउज़ के बैक नेक की कटिंग करेंगे। तो यहाँ पे गोल सर्कल के साथ इस तरह से कट कर, कर लिया है। अब ये पिंस को निकाल कर नीचे की साइड अस्तर का कपड़ा और ऊपर की साइड एक ब्लाउज़ का फैब्रिक रखकर इस तरह से उसको पिन से पैक कर रही हूँ। फिर पिन से पैक करने के बाद अब हम इसके ऊपर टिप लगाएंगे। तो यहाँ पे मैं पेपर पट्टी का इस्तेमाल नहीं करती हूँ। बिना पेपर पट्टी के साथ मैं गले का कौन सा भी आकार गले का बना लेती हूँ। अगर आपको ये गले का आकार किस किस तरह से मैं बिना पेपर पट्टी के साथ बनाती हूँ वो देखना है तो मेरे चैनल पे बहुत सारे ऐसे ब्लाउज डिज़ाइंस है जो कौन सा भी ये गले का आकार हो, मटका गला, पान मटका गला, स्क्वायर या कोई और कौन सा भी हो, तो वो मैंने बिना पेपर पट्टी के साथ बनाए हुए हैं। तो आप एक बार चैनल पे विज़िट करके ज़रूर देख लेना मैंने किस तरह से ये गले के आकार बिना पेपर पट्टी के साथ बनाया हुआ है। तो आप एक बार और चैनल पे विज़िट करके ज़रूर देखना। और अगर आपको पेपर पट्टी का इस्तेमाल करके ये गले का आकार बनाना है तो वो भी आप उस टाइप बना सकते हैं, आपको जो तरीका आसान लगे, या फिर ये मैंने जिस तरह से बनाया है ये तरीका आसान लगे तो आप इस टाइप से भी गले का आकार बना सकते हैं। तो आपको जो वो जिस टाइप पसंद आए तो आप उस टाइप से ये काम कर सकती है। अब ये कस्टमर की डिमांड के हिसाब से मैंने गोल गले में ये डिज़ाइन बनाई हुई है। तो ये गोल गले में बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन है, आप ज़रूर देख लेना। यहाँ पे ये जो जाली का ब्लाउज़ है ये साड़ी के ऊपर का है, जो सिल्वर साड़ी आई है तो कस्टमर ने वो सिल्वर साड़ी के ऊपर ब्लैक एक ब्लाउज़ बनाने को कहा था। तो मैंने डिज़ाइन भी मैं ब्लाउज़ को मैच होने के लिए सिल्वर की डिज़ाइन ब्लैक के ऊपर एडजस्ट की हुई है। यहाँ से चार इंच मैंने साड़ी में से फैब्रिक निकाला हुआ है और दो स्लीव्स के लिए मैंने ये कंबाइन ज्वाइन कर लिया है। और फिर उसके बाद यहाँ पे दुमड़ कर इसके ऊपर ये टिप लगा रही हूँ। तो यहाँ से काम फास्ट होने के लिए मैंने ये यहाँ पे ये पाँच नंबर की टिप के साथ ये ये डिज़ाइन बना रही हूँ। तो पाँच नंबर की टिप टिप के साथ बनाने की वजह से हमारा काम जो है वो फास्ट हो जाता है। और अगर काम फास्ट हो जाए तो हमें टाइम भी बचता है। तो हम डिज़ाइन के ऊपर और भी वर्क कर सकते हैं या फिर अपना काम फास्ट होने की वजह से कस्टमर भी खुश हो जाते हैं। तो उस हिसाब से मैं काम करती हूँ। यहाँ पे आप पेन के इस्तेमाल से या फिर कई और तरीके से आप इसको पलटी कर सकते हैं, लेकिन मुझे सुई धागे के साथ पलटी करना आसान लगता है तो मैं सुई और धागे के साथ पलटी कर देती हूँ। तो ये मुझे इस तरह से मैंने पलटी कर दिया है। अब यहाँ पे, यहाँ से इसको हम प्रेस करेंगे। तो प्रेस करना ज़रूरी है क्योंकि जब हम इसके ऊपर प्लेट्स डालेंगे तो प्रेस करने की वजह से हमारी प्लेट एक ही साइड में आ जाएगी और बहुत खूबसूरत दिख जाएगी। हमारा काम फिनिशिंग में दिख जाएगा, हम खुद काम फिनिशिंग में कर सकते हैं। अगर प्रेस ना किया हो तो काम आ, करने में थोड़ी सी मुश्किल आ जाती है, दिक्कत हमेशा सीधा करके रखना पड़ता है। तो उस वजह से आप हमेशा प्रेस करके ही ये डिज़ाइन के लिए लेना। फिर इसके बाद जब हम इसके ऊपर अभी लेस लगाएँगे तो ये और भी ज़्यादा खूबसूरत दिख जा, दिख जाता है। तो अब ये हमें पूरी चुन्नटें कंप्लीट कर लेनी है। अब यहाँ से मैं इसके ऊपर सिल्वर लेस लगा रही हूँ। सिल्वर लेस यहाँ पे आप सिल्वर लेस भी लगा सकते हैं, गोल्डन लेस भी लगा सकते हैं सेंटर में, या फिर ये जो है उसको साइड में दुमड़ कर उसके ऊपर मनी भी बिठा सकते हैं। आप दो तीन इन प्रकार से ये जो डिज़ाइन है इसको वो ढाल सकते हैं। तो आपको जो पसंद आए उस टाइप कर सकते हैं। अब यहाँ पे ये साड़ी के ऊपर सिल्वर डिज़ाइन थी तो मैंने उस टाइप से ब्लाउज़ के लिए सिल्वर लेस का इस्तेमाल किया हुआ है। आप हमेशा मैचिंग देखना, जब साड़ी के ऊपर ब्लाउज़ मैच होना ही चाहिए उस टाइप में देखना। अब यहाँ से पहले ये लेस को घुमा लेना है और फिर उसके बाद उसके ऊपर टिप लगानी है ताकि हमारी जो वो फ्रिल है वो ब्लाउज़ के ऊपर बहुत अच्छी तरह से बैठ जाए। अब देखिए इस टाइप से ये बहुत खूबसूरत डिज़ाइन बनकर तैयार हो गई। अब हम इसके लिए लटकन्स बनाएँगे। तो लटकन्स भी ये आप बहुत खूबसूरत लटकन बना सकते हैं, ये सीधे वाले भी बना सकते हैं, आप हेवी में भी बना सकते हैं, लेकिन सीधे वाले लटकन भी बहुत सारे कस्टमर को पसंद आते हैं। ये डिज़ाइन लटकन की अपेक्षा सीधे वाले लटकन ज़्यादा पसंद आते हैं। तो मैंने उसी टाइप से ये सीधे वाले लटकन बनाया हुआ है। अगर आपको मेरे ये जो सभी डिज़ाइंस है, ये डिज़ाइंस पसंद आ रहे हो तो आप चैनल पर एक बार विज़िट करके देख लेना मैंने किस किस टाइप से ये डिज़ाइंस बनाई हुई है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना आपको ये डिज़ाइन पसंद आ रही है नहीं। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल पसंद आ रहा हो तो चैनल को सब्सक्राइब तो ज़रूर करना। Thanks for watching.